किसान भाइयों नमस्कार, मैं इंजीनियर अशोक पटेल। आज मैं आपको अवगत कराने जा रहा हूँ खीरे की खेती से जुड़ी सारी जानकारियाँ दूँगा कि खेती खीरे की कब स्टार्ट की जाए, खीरा की फसल को कब लगाया जाए और कितने बीघे में इस किसान ने लगाई हैं और इससे मुख्यतः होने वाला कितना प्रॉफिट है। चलिए जानते हैं जिन किसान भाई का एक खेत है उन्हीं से इसके बारे में वार्ता करते हैं। क्या नाम है आपका?
राजेंद्र।
अच्छा, ये कौन सी वैरायटी लगी हुई है?
ये देसी खीरा है।
देसी खीरा है। तो ये आपने कितने बीघे में लगाई है?
ये दो बीघा में लगाई है।
दो बीघे में। अच्छा, इसमें खीरे का रेट कितना चल रहा है?
इसमें तीस रुपए भी है, पैंतीस रुपए भी है, चालीस भी है।
अच्छा अच्छा, मतलब पैंतीस चालीस के इर्द गिर्द खीरा बिक जाता है।
हम्म, हम्म।
अच्छा, पर डे इसमें कितना खीरा निकाल लेते हैं?
इसमें पचास किलो खीरा रोज निकल आता है।
मतलब रोज पचास किलो खीरा निकल आता है।
हम्म।
चलिए, अच्छा, खीरा जब हम लगाते हैं तो लगाने से कितने दिन के बाद इस पर फल उतरना स्टार्ट हो जाता है?
इसमें एक महीना में एक महीना में लगभग फल आने का तैयार हो जाता है।
मतलब एक महीने के बाद से फल स्टार्ट हो जाता है।
स्टार्ट हो जाता है।
फल आने के बाद कितने दिनों तक ये चलता है?
ये लगभग एक डेढ़ महीना चलता है।
अच्छा, एक डेढ़ फल जब से स्टार्ट होता है तब से एक डेढ़ महीना हम इसमें जो है फल मतलब तोड़ के बेच सकते हैं।
हम्म। बेच सकते हैं।
चलिए ठीक है। तो इसके हिसाब से अगर देखा जाए तो लगभग लगभग पंद्रह से दो हज़ार के बीच में पर डे इनकम होने का एक जरिया है किसान का। ये तो हुआ, मतलब पंद्रह से दो हज़ार रुपये पर डे हम कमा सकते हैं।
हाँ। प्रतिदिन। हम्म। हम्म।
तो ये किसान आदमी का एक अच्छा खासा जरिया है पैसा कमाने का। ये फसल आप किस महीने में लगाते हैं?
ये हम गेहूँ काट के लगाते हैं।
अच्छा, गेहूं की फसल लेने के बाद आप खीरे की फसल अपने खेती पर लगा देते हैं।
हम्म। लगाते हैं।
दो बीघा में खे, मतलब खेत लगा हुआ है, तो इसके हिसाब से अगर देखा जाए, अगर डेढ़ एक महीना ही अगर फसल आपकी खीरे की चल गई तो इसका मतलब तीस दूनी साठ, मतलब साठ हजार रुपये दो बीघे से आप पैदा कर सकते हैं एक महीने में।
हम्म। हम्म।
मतलब ये बोला जा सकता है कि बहुत अच्छी फसल है किसानों के लिए, जो कि मतलब चौमास के महीने में किसान आदमी पैसे से परेशान नहीं रह सकता है। अच्छा, ये फसल जो है आपने ये बल्ली वगैरह लगा रखी है, ये किस लिए लगा रखी है? ये जाल बांध रखा है।
ये इसलिए बन लगा रखे हैं, इसमें खीरा एकदम सीधा आता है, लटक जाता है,
अच्छा, मतलब नीचे लटक जाता है खीरा और उसके बाद से बिल्कुल खीरा सीधा रहता है।
साफ साफ आता है,
अच्छा अच्छा, ये ताने उन्हें जो इधर लगा रखी हैं आपने, इसीलिए लगा रखी हैं जिससे आपका जाल जो है मजबूती से खड़ा रहे, गिरे ना।
गिरे नहीं, गिरे नहीं
उसके बाद से आप जाल के अंदर जाके के खीरे को तोड़कर और मार्केट में सप्लाई के लिए भेज देते हैं।
करते हैं। हम्म।
ठीक है, चलिए किसान भाइयों, आज हमने इनसे विस्तार में चर्चा की कि खीरे की फसल क्यों लगाई जाए। इनकी फसल देसी फसल थी और इनका प्रॉफिट एक दिन का लगभग लगभग दो हज़ार रुपये के इर्द गिर्द आता है। और इसके हिसाब से खीरे की फसल चौमास के महीने के खर्चा चलाने के लिए एक बेहतरीन ऑप्शन सिद्ध हो सकता है। किसान भाइयों, आप भी लगाइए और इस फसल से अच्छा मुनाफा कमाइए।